पिछले महीने की यूजर सेफ्टी मंथली रिपोर्ट को जारी करते हुए WhatsApp ने करीब उनतीस लाख अठारह हजार इंडियन अकाउंट बंद कर दिए हैं। एक जनवरी से लेकर 31 जनवरी के बीच करीब दस लाख उनतीस हजार अकाउंट ऐसे थे जिन्हें कंपनी ने बिना किसी रिपोर्ट के बंद कर दिया क्योंकि ये भारत सरकार के तय नियमों और WhatsApp की पॉलिसी का उल्लंघन कर रहे थे। अगर आप भी WhatsApp का इस्तेमाल गलत कामकाज के लिए करते हैं तो मेटा आपके अकाउंट पर भी एक्शन ले सकता है। हर महीने WhatsApp यूजर्स कई अकाउंट को रिपोर्ट करते हैं, जिसके बाद WhatsApp इन्हें रिव्यू करता है और सही पाए जाने पर अकाउंट को परमानेंटली ब्लॉक या खत्म कर देता है। WhatsApp इस तरह के कदम इसलिए उठाता है ताकि प्लेटफॉर्म को यूजर्स के लिए सुरक्षित बनाया जा सके। बता दें, दुनिया भर में करीब दो बिलियन से भी ज़्यादा लोग WhatsApp का इस्तेमाल करते हैं। पिछले साल दिसंबर महीने में WhatsApp ने करीब 36 लाख से ज़्यादा अकाउंट देश में बंद किए थे। जनवरी में WhatsApp को करीब एक शिकायतें अलग अलग अकाउंट को लेकर मिली थी, जिसमें से एक अकाउंट को बैन करने की अपील यूजर्स द्वारा की गई थी, जबकि अन्य पर सपोर्ट और सेफ्टी को लेकर शिकायत दर्ज की गई थी। WhatsApp एक नए फीचर पर काम कर रहा है, जिसके तहत लोग स्टेटस को रिपोर्ट कर पाएँगे। नए फीचर के बाद यदि आपको किसी का स्टेटस सही नहीं लगता या सामने वाले व्यक्ति ने गलत तरह का कंटेंट डाला हुआ है तो आप फौरन इसकी शिकायत WhatsApp पर कर सकते हैं। रिव्यू करने पर WhatsApp तुरंत इसे हटा देगा। इसके अलावा जल्द यूजर्स को स्टेटस पर वॉइस नोट लगाने की भी सुविधा मिलेगी।